हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे सबका फेवरेट सॉफ्ट aloo ka paratha और बिल्कुल ढाबा स्टाइल में हम इसे बनाएंगे। बहुत ही चटपटा स्पाइसी aloo ka paratha बनता है। वैसे तो आलू के पराठे कई तरीके से बनाए जाते हैं, लेकिन आज ये जो तरीका मैं बता रही हूँ इससे एक बार बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आटा को गूँथ कर रेडी कर लेंगे। यहाँ दो कप गेहूँ का आटा मैंने लिया है। इसमें डालेंगे आधा टीस्पून नमक और एक टेबल स्पून के करीब इसमें डाल देंगे ऑयल। ऑयल की जगह घी भी डाला जा सकता है यहाँ। और अब सारी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेंगे और बस इस आटा को हमें गूँथ कर रेडी कर लेना है। तो गूँथने के लिए जितना पानी की ज़रूरत है हमें उतना पानी हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करते जाना है और सॉफ्ट आटा गूँथ कर तैयार करना है। आटा हमारा जितना अच्छे से गुथा हुआ होगा, सॉफ्ट होगा, तो उतना ही पराठे हमारे अच्छे बनेंगे और फटेंगे नहीं। इस तरीके से दो तीन मिनट तक हमें अच्छे से आटे को गूँथ लेना है। और ये देखिए हमारा सॉफ्ट डो तैयार हो गया है। इसको ढक कर दस मिनट के लिए साइड में रख देंगे ताकि डो हमारा सेट हो जाए। और दस मिनट में हम तैयार कर लेंगे आलू की फिलिंग। तो यहाँ पे मैंने पाँच मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। आलूओं को अच्छे से मैश कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने आलू को अच्छे से मैश कर लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे बाकी की चीज़ें। तो पहले इसमें हम डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, एक टेबलस्पून बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक टेबलस्पून ग्रेट किया हुआ अदरक, बारीक कटी हुई हरी धनिया थोड़ी सी डाल देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और साथ में डाल देंगे कुछ सूखे मसाले। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक टीस्पून धनिया पाउडर और आधा टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और साथ में डाल देंगे एक टीस्पून आमचूर का पाउडर। आमचूर का पाउडर आपके पास ना हो तो आप यहाँ एक टेबलस्पून नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। और सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा एकदम परफेक्ट आलू की फिलिंग रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं ये फिलिंग एकदम सूखी सूखी है, आलू बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है। इसी तरह की फिलिंग होनी चाहिए। ये देखिए आटा भी हमारा बिल्कुल सेट होकर रेडी हो गया है। एक बार इसको फिर से गूँथ लेंगे और स्मूथ कर लेंगे। तो ये देखिए आटा भी अच्छे से स्मूथ हो गया है। अब हम आटे में से एक बड़ा सा पोर्शन निकालेंगे। इतने आटे से हमारे आठ पराठे बनकर रेडी हो जाते हैं। तो एक इस तरह से पोर्शन निकालेंगे और इसको राउंड बना लेंगे। और अब इस पर सूखा आटा थोड़ा सा डस्ट कर लेंगे। और अब हमें क्या करना है, इसको उंगलियों की मदद से इस तरीके से कप के शेप का बना लेंगे ताकि इसके अंदर हम आलू की फिलिंग भर सकें। आलू की जो फिलिंग हम बनाएंगे वो स्टिकी नहीं होनी चाहिए। अगर स्टिकी होगी तो फिर हमारे जो पराठे हैं वो फटने लगेंगे और फिलिंग बाहर आ जाएगी। तो आलू की फिलिंग हमें ड्राई बनानी है।
तो ये देखिए, अब हम इसमें आलू की फिलिंग भरेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने थोड़ी ज़्यादा आलू की फिलिंग ली है, दो से तीन टेबलस्पून आलू की फिलिंग इसमें भर देंगे और इस तरीके से उंगलियों से फिलिंग को अंदर दबाते हुए और आटे को हमें इस तरीके से बंद कर देना है और फिलिंग को अच्छे से पैक कर देना है। ये देखिए, इस तरीके से हमारी जो आलू की फिलिंग है अच्छे से पैक हो गई है। तो ये देखिए, एक पराठे बनाने के लिए लोई हमारी तैयार हो गई है और इस पर हम थोड़ा सा आटा डस्ट कर लेंगे और इसे हमें तुरंत बेलना नहीं है, रोल नहीं करना है। इसे थोड़ा सा उंगलियों की मदद से इस तरह से बड़ा कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो हमारी आलू की फिलिंग है वो अच्छे से चारों तरफ फैल जाएगी पराठे के अंदर और इसे फैलने की जगह भी मिल जाएगी। अब हमें थोड़ा सा आटा डस्ट करके और इसको रोल कर लेना है। तो aloo ka paratha थोड़ा सा मोटा ही अच्छा लगता है, तो मैं इसे थोड़ा सा मोटा बेल रही हूँ। अगर आपको पतला पराठा बनाना है तो आप पतला भी बेल सकते हैं। तो ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट aloo ka paratha मैंने बेल कर रेडी कर लिया। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं फटा है ये, क्योंकि हमारी जो आलू की फिलिंग और आटा का डो बिल्कुल परफेक्ट था, इसलिए हमारा जो पराठा है बिल्कुल भी नहीं फटा है। अगर आपको आलू की फिलिंग भरने में दिक्कत आती है तो आप इस तरह से भी आलू की फिलिंग भर सकते हैं। पहले पूरी के शेप में ये आटे को हम बेल लेंगे और अब इसके बीच में सेंटर में हम फिलिंग आलू की रख देंगे और इस तरीके से चारों तरफ से आटे को इकट्ठा करते हुए बीच में इस तरह से स्टिक कर देंगे और हल्का सा दबा देंगे। तो ये देखिए, अच्छे से फिलिंग हमारी पैक हो गई है आटे के अंदर और हल्का सा इस पर आटा छिड़क कर इस तरीके से इसे फैला देंगे। ये देखिए, और अब थोड़ा सा आटा छिड़क देना है इसके ऊपर और इसको रोल कर देना है। तो है ना दोस्तों, एकदम आसान सा तरीका। अगर आपको पराठे को भरने में थोड़ी भी दिक्कत आती हो तो आप इस तरीके से भी आलू के पराठे को भर सकते हैं। और ये देखिए, ये भी बिल्कुल भी नहीं फटा है, बिल्कुल बढ़िया सा पराठा हमारा तैयार हुआ है। अब पराठे को हम सेक लेंगे। तो तवा मैंने गरम कर लिया है। गरम तवे पर हम अच्छे से पराठे को सेकेंगे दोनों तरफ से। एक तरफ सिक जाए तो इसे पलट देंगे और इसके ऊपर हम लगा देंगे घी। आप चाहें तो यहाँ पे ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं या बटर का भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। और दोनों तरफ हमें पराठे को अच्छे से सेक लेना है। पराठे घी में ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं तो मैं इस पर घी लगा रही हूँ। और ये देखिए, इस तरीके से प्रेस करते हुए हमें पराठे को अच्छे से सेक लेना है। आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से पराठा हमारा फूल रहा है। तो ये देखिए दोस्तों, एक पराठा हमारा तैयार हो गया। इसी तरीके से सारे पराठे हमें बना लेने हैं। ये aloo ka paratha बहुत ही इजी है बनाने में, बस थोड़ा सा हमें ध्यान देना है फिलिंग और डो के ऊपर, और हमारे परफेक्ट फूले फूले बढ़िया आलू के पराठे बनकर तैयार हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा हमारा aloo ka paratha बना है और टेस्ट में बिल्कुल ढाबा की तरह aloo ka paratha हमारा बना है। ये देखिए, देखने से ही मुंह में पानी आ रहा है। बहुत ही एपेटाइजिंग और डिलीशियस aloo ka paratha हमारा बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही सॉफ्ट बना है, आप देख सकते हैं। और एक पराठे को मैं आपको इस तरह से इसके अंदर की फीलिंग दिखा देती हूँ कि कैसे आलू की फीलिंग हमारी पराठे के अंदर चारों तरफ अच्छे से फैली है। ये देखिए, आलू की फीलिंग इवनली पराठे के अंदर फैली हुई है, ये देखिए। और एक भी पराठा हमारा फटा नहीं है, बहुत ही बढ़िया पराठा बनकर तैयार हुआ है। तो आप भी इस तरीके से पराठे ज़रूर बनाइए, आपको बहुत पसंद आएंगे। पराठों को सर्व कीजिए अचार दही के साथ, बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। तो दोस्तों, मिलते हैं एक ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।